बिस्मिल्ला रह्म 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 हेलो गाइज माई नेम इस शहाब इली माई बिलाउंग ते पाकिसान कि चंद महीनों से मैं पाकिसान के मुखिलिफ मोटिवेशन स्पीकर्स को सुन रहा हूं और हर को इन से यह सवाल करते हैं और बिल्के बहुत भी सजेस्ट करते हैं खासरों पड़े लिखे लोगों को कि अगर आप जॉब नहीं मिल रही तो डॉंट वेस्ट यूर टाइम और क को पता है कि हमारे मुलक में डिगरी होल्डर्स बहुत जादे हैं लेकिन जॉब बहुत कम हैं तो क्यों ना हम बिजनिस के तरफ आएं यह बहुत अच्छी चीज़ है क्योंकि एक पड़ा लिखा शक्स एक बिजनिस को या किसी भी काम को नहायत कुश असलूबी के साथ होना मैं अपने आप पे यह एपलाई करूं और एक रिसर्च करूं बेस्ट ऑन माई रियल रिसर्च आपने इस वीडियो और मैंने इस पर थोड़ा सा काम किया और अब मैं इसको आपके साथ शायर करना चाहता हूँ विए पर यह एक रही हैं और मैंने इसको बड़ाई आपके साथ और आपके साथ और यह दोनों लाजब और मल्दूम चीजें हैं अगर हमारे पास कैश है और विलपावर नहीं है तो हम कोई भी काम नहीं कर सकते हैं लोग लोग को पास पाकिसान में करोन रुपे हैं लाग नहीं कर पा रहे हैं यह जिस्ट एक फर्स स्टेप उठाने ही मुश्किल होती है लेकिन जब आप एक स्ट्रॉंग विलपावर आजाए एक मुसंम्म इरादा जब हम कर लेते हैं जब हाइली मोटिवेटिड हम हो चाते हैं तो हम कोई भी काम ये कोई भी बिजिस हम इजिली पावर भी है तो अब देखते हैं कि हम नेक्स्ट क्या चीज़ें दिरकार होंगी बर्गर शॉप के लिए सबसे पहले जो चीज है किसी भी पॉइंट के लिए किसी भी बिजिस के लिए वह पॉइंट या प्लेस बहुत इंपॉर्टन है अगर हमारे पास एक अच्छी प्ल जगह भी अच्छी स्रेक्ट होगी है तो फिर हमें देखना पड़ेगा कि इसका एडवांस क्या होगा और इसका रेंट क्या होगा यह जगह स्रेक्ट करने के बाद सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो होती है रेंट और एडवांस पेमेंट की निगोसीशन में लोगों को जो ह लगणत सबसे थिए अपने जगह का ओनर है उसके बाद हम औरन्ग श्रेद का सबसे तो मैंने जिए हमारे पास बजली जाहरी बात है रात को चलते है वे रात को चलता है तो हमें देखना होगा कि हम एलेक्रिसिटी या तो हम बैटरी से जो है वो पावर ले सकते हैं या पिर जो है जिस जगह हम यह पॉइंट अपना बनाना चाह रहे हैं वहां हम किसी शॉप से हम ले सकते हैं वायर डिपेंड ऑन ते सरकुंस्टांसिस अफ डैट प्लेस या जो ह आअ इसे जो है जिसे ने यह सबसे पहले को कौन सी चाहिए होगी सबसे पहले हमें तो एक यह स्टॉल चाहिए होगा या कैबिं चाहिए होगा या 15-20 रुपे में इजी लेबल हो सकता है और अगर आप लौर में हैं तो आपको यह से इक इंट भी बजार से मिल सकते हैं और पराइन भी और कि दूसरी वेबसाइट से एजिली अवेलेबल हो सकते हैं, अगर आपकर अरकबार की दुकान में भी चले जाएं तो पुराणे हो सकता है आपको यह बर्गर की जो टॉली है यह मिल सकती है, इसके इलावा हमें चाहिए होगा एक स्टोफ चाहिए होगा तवा मैंने देखे जो बर्कर वाले यूज़ करते हैं कि टूल हमें चाहिए होंगे नेक्स आज़ेते हैं रा मटिरियल जब आप बर्कर पॉइंट बना लेते हैं तो वैसे तो स्टार्टिंग में आपको मार्कीट से बायर करना पड़ेगा लेकिन उसके बाद यह होता है कि जो सेल्स परसन होते हैं और डिफरेंट कंपनी वह खुद ही आपको यह शौर्मा या बर्गर्स वगारा जो है यह प्रोइड करना शुरू कर देते हैं इवन कि आपको टूमाट चीज़ा आती है लेट्री सोटे मांटर इसके लावा अनियन यह आपकी मर्जी आपको कुछ और इसमाल करना चाहें तो आपको पहले से रेडी करना पड़ेगा इसके लावा यह बन हैं आप डिपेंड नहीं कि आपकी कस्टमर क्या डिमांड है या पौन सा बर्गर यह रा किसा है अगर आप ज्यादा पोश एरिया में बर्गर शॉप उपन करना चाहरें तो आपको एक अच्छी पैकेजिंग या यह थर्मोपोर की जो है जो पैकिंग है वह आपको यूज करना पड़ेगी अधर्वाइस जो है वह आप एक अच्छे कागस में अपना बर्गर पै है अच्छी पैकिंग करना चाहरा हूं तो आप गत्य की पैकिंग कर सकते हैं या आप इसको यह थर्मोपोर की पैकिंग में भी आप जो है वह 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 को दे सकते हैं नेक्स आज़एता है प्रोमोशन के लिए सोशल मीडिया तो सबसे बेस्ट है लेकिन अब तो आप क्योंक बहुत ज़्यादा घरों में एक अगर आप मिडियोकर एरिये में भी अगर आप ये बर्गर शॉप खुलना चाहरे हैं तो वहां अख़वार तो कमतकम सब्सक्राइब घरों में आता होगा वरना अगर अगर अख़वार नहीं आता तो आप ये एक ब्रोशर बना सकते हैं इसके लावा उस ब्रोशर में आप फेस्बुक का ये ट्रीटर का अपना जो है वो पेज बना के जो है वो उसका अड्रेस आप लिख सकते हैं और इसके लावा आप तो SMS मार्किटिंग भी है लेकिन वो थोड़ सा कॉसली होगा लेकि बेतर ही है कि आप एक सादा सा ब्रोश से आजाती है इसे आपके कॉस्ट तो बढ़ जाएगी लेकिन आप कस्टमर को एजली अटट कर सकते हैं आप जैसा कि आप जानते हैं कि बर्गर के साथ चिफ्स तो हरकोई ज्यादा तर लोग पसंद करते हैं तो आपको चिस्प के लिए फिर फिर फ्रायर लेना पड़ेग और वो यद गैस अपरीटेड़ हो तो ज्यादा आपके लिए फिजिबल होगा एक शस्था पर हाँ पर आप पर प्रिजली की कौस्त भी बढ़ जेगी की आप ये भी कर सकते हैं कि अगर आप शाम को अब ये बर्गर कॉंट बनाना चाह रहे हैं तो बःफ ले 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 और और एक जस्ट एक खाली एक पेट्टी टाइब मिलती है उसमें अगर आप बरफ डालें और वो कोल्डिंग्स अगर आप उसमें रख लें तो उसे भी कोल्डिंग्स ठंडी हो सकती है इसके लावा आप अपने कस्टमर्स को सिटिंग अरेंजमेंट प्रोवाइड कर सकते हैं आप कुर्सियां कुछ रख लें कुछ टेबल रख लें ताके वह एजिली जो है वह कमफर्टेबली आपके बर्गर को एंजॉय कर सकें यह चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं और यह बहुत रोल प्ले करती हैं किसी भी बिज्मिस की सक्सक्स के लिए हैं कमफर्ट जो ह है अब आप जितनी कमफर्ट अपने कस्टमर को देंगे उतना आपके बिज्मिस को ग्रो होने के चांसी ज्यादा मिलेंगे तो यह एक छोटी से मेरी काविश थी जो मैंने आपके साथ शेयर की थैंक्स वार वाचिंग मैं शाल्ला मजीद जो है वो वीडियो करता रहूंग थैंक्यू बर्मच थैंक्स वर वाचिंग गुट बाइ अल्हाफिस